स्वागत है आप सभी का। आज हम आपके पर्यावरण से महत्वपूर्ण 50 एमसीक्यू करेंगे। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं, आपका ज़्यादा समय नुकसान ना करते हुए। देखिए आपका पहला क्वेश्चन दे रहा है कि वन संरक्षण अधिनियम कब बना था? तो 1980 ईस्वी में बना था। किस वृक्ष को पर्यावरण का दुश्मन कहा जाता है? तो सफेदा को पर्यावरण का दुश्मन कहा जाता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है, तीन नंबर क्वेश्चन है कि पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम कब बना था? तो उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में बना था। जल संरक्षण एवं प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम कब बना था? तो यह आपका उन्नीस सौ चौहत्तर में बना था। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है, अगला आपका क्वेश्चन है कि पर्यावरण की सुरक्षा मूल कर्तव्य है, इसका उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है एवं संविधान के किस संशोधन के अंतर्गत जोड़ा गया था? तो देखिए बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था। और किस अनुच्छेद में इसका उल्लेख है? तो अनुच्छेद इक्यावन ए में इसका उल्लेख किया गया है, तो इसे आप अच्छे से याद रखिएगा। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि भारतीय वन प्रबंधन संस्था कहाँ पर स्थित है? तो आपके भोपाल में स्थित है। वन अनुसंधान संस्था कहाँ पर स्थित है? तो आपके देहरादून में स्थित है। इसके आगे चलिए और देखिए आपका अगला क्वेश्चन दे रहा है कि ग्रीन पीस क्या होता है? तो ग्रीन पीस आपका पर्यावरण योजना है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है, अगला आपका क्वेश्चन है कि चिपको आंदोलन किस उद्देश्य के लिए बनाया गया था? तो वनों की रक्षा करने के लिए चिपको आंदोलन बनाया गया था। भविष्य का ईंधन किसे कहा जाता है? तो भविष्य का ईंधन आपके हाइड्रोजन को कहा जाता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है, अगला आपका क्वेश्चन है कि किससे संबंधित है रेड डाटा बुक? तो रेड डाटा बुक आपका विलुप्त के संकट से ग्रस्त जीवों से संबंधित है। तो ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो इसे आप अच्छे से याद रखिएगा। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि गिद्ध संरक्षण परियोजना कब से प्रारंभ किया गया है? तो 2006 से प्रारंभ किया गया है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है, अगला आपका क्वेश्चन है कि गैंडा संरक्षण परियोजना कब से शुरू किया गया है? तो उन्नीस सौ सतासी से शुरू किया गया है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि कछुआ संरक्षण परियोजना कब से प्रारंभ किया गया है? तो यह आपका 1975 से शुरू किया गया है। और बाघ संरक्षण परियोजना आपका 1973 का बना हुआ है। तो सभी क्वेश्चन को आप अच्छे से याद रखिएगा, क्योंकि सभी क्वेश्चन अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि जल वाष्प की मात्रा वायुमंडल में कितनी होती है? तो जीरो से लेकर आपका चार परसेंट होता है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? तो यह आपका उन्नीस सौ सतासी में हुआ था और यह आपका ओजोन परत के संरक्षण से संबंधित है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है, अठारह नंबर क्वेश्चन है कि वियना समझौता कब हुआ था? तो उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में हुआ था। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि पृथ्वी शिखर सम्मेलन कब आयोजित किया गया था? तो उन्नीस सौ बानवे में किया गया था।
इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि पृथ्वी शिखर सम्मेलन किस शहर में आयोजित किया गया था? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा रियो डी जेनेरियो में किया गया था। और कब किया गया था? तो यह आपका उन्नीस सौ बानवे में किया गया था। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि क्योटो प्रोटोकॉल संधि किस वर्ष लागू की गई थी? तो 2005 में किया गया था। इसके आगे चलिए और देखिए आपका अगला क्वेश्चन दे रहा है कि 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस किस सम्मेलन में घोषित किया गया था किया गया था? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा स्टॉकहोम सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे में घोषित किया गया था कि 5 जून को हम पर्यावरण दिवस के रूप में मनाएंगे। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि टाइगर मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? तो कैलाश सांखला को कहा जाता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है, चौबीस नंबर क्वेश्चन है कि भारत में हरित क्रांति के जनक कौन है? तो भारत में हरित क्रांति के जनक आपके एम एस स्वामीनाथन है। भारत में परिस्थिति के जनक कौन माने जाते हैं? तो डॉक्टर रामदेव मिश्रा को माना जाता है। इसके आगे चलिए और देखिए आपका अगला क्वेश्चन दे रहा है, छब्बीस नंबर क्वेश्चन है कि विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो 16 सितंबर को मनाया जाता है। इसके देखिए इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दे रहा है कि विश्व वन जीव दिवस कब मनाया जाता है? तो 3 मार्च को मनाया जाता है। पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो आपका 22 अप्रैल को मनाया जाता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व जल दिवस आपका 22 मार्च को मनाया जाता है और 22 मार्च को ही बिहार दिवस मनाया जाता है। तंबाकू मुक्त दिवस कब मनाया जाता है? तो आपका 31 मई को मनाया जाता है। इसके आगे चलिए और देखिए आपका अगला क्वेश्चन दे रहा है कि विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो 5 जून को मनाया जाता है। और यह कब निर्धारित किया गया था? तो आपका स्टॉकहोम सम्मेलन उन्नीस सौ बहत्तर में यह निर्धारित किया गया था कि 5 जून को पर्यावरण दिवस मनाया जाएगा। इसके आगे चलिए और देखिए आपका अगला क्वेश्चन दे रहा है कि विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? तो 11 जुलाई को मनाया जाता है। विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो 26 नवंबर को मनाया जाता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि राष्ट्रीय प्रदूषण रोकथाम दिवस कब मनाया जाता है? तो 2 दिसंबर को मनाया जाता है। इसके आगे आपका देखिए 35 नंबर क्वेश्चन दे रहा है कि भारत सरकार ने पर्यावरण संरक्षण अधिनियम लागू किया था तो उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में लागू किया था। इसके आगे चलिए और देखिए आपका अगला क्वेश्चन दे रहा है कि कितने प्रतिशत भूभाग पर राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार वन होना अनिवार्य है? तो 33 परसेंट भाग पर वन होना अनिवार्य है। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो आपके मध्य प्रदेश में स्थित है और मध्य प्रदेश में एक जिला पड़ता है उमरिया जिला, वहाँ पर आपका स्थित है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि यूएनईपी का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो नैरोबी में स्थित है। इसके आगे आपका उनतालीस नंबर क्वेश्चन है, उनतालीस नंबर आपका क्वेश्चन है कि उस गैस का नाम बताइए जो आपके फोटोकॉपी मशीन में उत्पादित होती है, तो आपका ओजोन गैस उत्पादित होता है। इसके आगे आपका चालीस नंबर क्वेश्चन है कि उपग्रह संचार में किस तरंग का प्रयोग किया जाता है? तो माइक्रोवेव का प्रयोग किया जाता है। पछुआ हवा को क्या कहा जाता है? तो पछुआ हवा को आपको गरजता चालीसा कहा जाता है। तो ये क्वेश्चन आप अच्छे से याद रखिएगा, ये क्वेश्चन आपका बहुत बार पूछा जा चुका है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है अगला आपका क्वेश्चन है कि कोहरे के आर पार देखने में सहायक है तो अवरक्त विकिरण है। भारतीय वन सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो आपके देहरादून में स्थित है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है। अगला आपका क्वेश्चन है कि भारत का पर्यावरण शिक्षा केंद्र कहाँ पर है? तो आपके अहमदाबाद में स्थित है। इसके आगे आपका 45 नंबर क्वेश्चन है कि पर्यावरण का रक्षा कवच है तो ओजोन परत है। हम वायुमंडलीय गैस से युक्त किस मंडल में रहते हैं? तो आपके क्षोभ मंडल में रहते हैं। इसके आगे आपका देखिए सैंतालीस नंबर क्वेश्चन दे रहा है कि उस गैस का नाम बताइए जो ओजोन परत को नष्ट करती है तो सी एफ सी करती है, यानी कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन करती है। इससे इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि वायुमंडल की सबसे ऊपरी परत को क्या कहा जाता है? तो बहिर्मंडल कहा जाता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन उनचास नंबर क्वेश्चन दे रहा है कि सामान्य बातचीत करने में ध्वनि तीव्रता कितनी होती है? तो 60 डेसिबल होता है, यानी कि हम जब बातचीत करते हैं तो उसमें 60 डेसिबल का ध्वनि तीव्रता होता है। अगला क्वेश्चन है कि समुद्र की गहराई मापने, सिग्नल देने में छुपी वस्तु का पता लगाने के लिए किस ध्वनि तरंगों का प्रयोग किया जाता है? तो पराश्रव्य ध्वनि तरंग का प्रयोग किया जाता है। तो आज हमने आपके पर्यावरण से महत्वपूर्ण 50 एमसीक्यू लगाए, जो कि आपके बार-बार यही अधिकतर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो सभी क्वेश्चन को आप अच्छे से याद रखिएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।